तो इसको मुझे रिप्लेस करना है अपने G T X twenty sixty से और आपको एक छोटे से पेचकस की आपको ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे आपको नीचे कुछ मिलेगा, ये आपको एक बटन सा मिलेगा मतलब प्रेस करने के लिए, और ये graphic card आपका इसमें लग गया। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो अगर आप डिस्प्ले में जाके देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्सटी यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे दो डिस्प्ले। नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम graphic card को इंस्टॉल करना सीखेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास एक PC है और इसमें graphic card लगा हुआ है पहले से ही। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि graphic card को कैसे रिप्लेस किया जाता है और एक नया graphic card कैसे इंस्टॉल किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक ये एम एस आई का टेन सिक्सटी का एक graphic card है। तो इसको मुझे रिप्लेस करना है अपने G T X twenty sixty से। दोस्तों graphic card को इंस्टॉल करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपका जो पावर सप्लाई है वो कितने वाट का है। अगर मेरे पास जो पावर सप्लाई है वो फाइव फिफ्टी वाट का है तो ट्वेंटी सिक्सटी की जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है पावर सप्लाई की वो फाइव फिफ्टी वाट होती है। तो जब भी आप एक नया graphic card लगा रहे हैं तो पहले आपको अपनी पावर सप्लाई का भी ध्यान रखना है कि वो graphic card आपका कितनी पावर को वो मिनिमम इसकी रिक्वायरमेंट कितनी है। तो ट्वेंटी सिक्सटी की जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो फाइव फिफ्टी वाट है। तो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे रिप्लेस कर सकता हूँ। दोस्तों यहाँ पे अपने graphic card को इसको बाहर निकाल लेते हैं और इसको बाहर निकालने के लिए हमें पहले तो अपने कंप्यूटर से सारे वायर यहाँ से बाहर निकाल देते हैं और इसके बाद आपको अपने कंप्यूटर को कुछ इस तरीके से लिटाना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो graphic card है वो यहाँ से अटैच हुआ हुआ है। तो अगर आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये आप graphic card के आप यहाँ पे पोर्ट्स देखेंगे और ये जो graphic card है ये पूरा जो यहाँ पे पोर्ट्स दिख रहे हैं तो यहाँ पे इस वाले पेज से यहाँ पे अटैच है। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको ये दो पेज यहाँ पे खुलने पड़ेंगे, तो उसको हम खोल लेते हैं और आपको एक छोटे से पेचकस की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इस तरह से ये बाहर आ जाएगा और यहाँ पे जो हमारा graphic card है ये वाला, तो ये वाला इसका graphic card का ये पार्ट है। तो अब हमें क्या करना है, ये वाला हमें पेज यहाँ से बाहर निकालना है। यहाँ पे आपके दो पेज लगे होंगे आपके graphic card में, इसमें मेरी में एक ही पेज यहाँ पे लगा हुआ है। तो कुछ इस तरीके से ये यहाँ से बाहर आ जाएगा। अब आप अपना graphic card हिलाएंगे तो बिना किसी प्रॉब्लम के ये इसे हम बाहर निकाल सकते हैं। और अब दूसरा काम क्या करना है, हमसे पहले यहाँ से पावर हम बाहर निकालेंगे, जो ये पीसीआई केबल है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पावर यहाँ से बाहर आ चुकी है। अब हमें क्या करना है, इसको सिंपल तरीके से यहाँ से बाहर निकालना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं पीछे इस वाले में यहाँ पे ये अटैच है। यहाँ पे आपको नीचे कुछ मिलेगा, ये आपको एक बटन सा मिलेगा मतलब प्रेस करने के लिए। सिंपल आपको ये प्रेस करना है इसको उठाते हुए। जैसे ये प्रेस करेंगे तो ये हल्का सा graphic card आपका ऊपर हो जाएगा। और सिंपल मैंने एक हाथ से मैंने एक हाथ से मैंने मोबाइल पकड़ रखा है और एक हाथ से मैं कार्ड निकल जाएगा। तो काफ़ी ज़्यादा आसान है, आप देख सकते हैं। अब ये सिंपल तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंपल सिंगल हाथ से ईजिली ये हमारा graphic card निकल के बाहर आ गया है। तो काफ़ी आसान है इसको निकालना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। देख सकते हैं इस वाले में लगता है और ये इसको सिंपल इसको प्रेस करना होता है आपको। अब दोस्तों इसमें मुझे graphic card को इंस्टॉल करना है R T X twenty sixty का, जो मेरे पास गीगाबाइट ब्रांड का है। दोस्तों इसको इंस्टॉल करने के लिए हमें क्या करना होगा, जैसे हमने निकाला था वैसे ही हमें इसको इंस्टॉल करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें जो है ये, अगर आप नीचे देखेंगे तो ये दो यहाँ पे निकल रहे हैं और ऐसे ही ये दो है, मतलब इस ये आप देख सकते हैं दो यहाँ पे इसके ये। तो इसको आप यहाँ पे लेंगे और ये वाला पार्ट यहाँ से बाहर आ जाएगा ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से ये यहाँ से ऐसे बाहर आ जाएगा इस तरीके से, और यहाँ से आप देख के सिंपल तरीके से लगा सकते हैं। जब इसे आप लगाएंगे बहुत ही आसान है, हल्का सा प्रेस करना है बड़े प्यार से, और ये graphic card आपका इसमें लग गया है। आपको क्या करना है, सबसे पहले इसमें आप अपनी पावर लगा दीजिए। ये जो केबल है ये P C I E cable है, ये वाली केबल इसमें लगेगी P C I E. दोस्तों graphic card को निकालना और लगाना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। मैं अपने सिंगल हाथ से काम कर रहा हूँ, एक हाथ में मेरा मोबाइल है और एक ही हाथ से मैंने graphic card को निकाल दिया है और एक ही हाथ से मैंने लगा दिया है। अब क्या करना है, सिंपल जैसे हमने पेज निकालते हैं वैसे ही इनके हम पेज लगा देंगे यहाँ पे इस तरीके से। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो graphic card है यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे इसकी आप पेज देख सकते हैं, सिंपल तरीके से लग चुके हैं और इसका पावर का है लग चुका है। अब क्या करना है, हल्का हल्का सा प्रेस करके हम इसको और कंफर्म कर लेंगे अच्छी तरीके से, सही तरीके से ये फिट हुआ है नहीं हुआ है। और अच्छी तरह से होने के बाद हमें इसे अब पावर देनी है और एक बार चला के इसको टेस्ट करना है। और दूसरा काम इसका ये है कि इसमें जो ड्राइवर्स होते हैं ट्वेंटी सिक्सटी के, वो भी इसमें हमें इंस्टॉल करने हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं कैसे हमें करना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा PC है वो यहाँ पे चालू हो गया है। तो इसका मतलब जो हमारा graphic card है वो अच्छी तरह से इंस्टॉल हो गया है, क्योंकि जो है इसमें डिस्प्ले आ रहा है वो graphic card के अंदर से आ रहा है। तो अब हमें graphic card को चेक करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे सर्च मारना है D X D I A G. तो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा और इस पर क्लिक करके हम एक बार अपना graphic card को टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो अगर आप डिस्प्ले में जाके देखेंगे तो ट्वेंटी सिक्सटी यहाँ पे दिखा रहा है। यहाँ पे दो डिस्प्ले दिखा रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पे दो डिस्प्ले यहाँ पे कनेक्ट करे हुए हैं ट्वेंटी सिक्सटी से।
तो इसमें देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्सटी यहाँ पे दिखा रहा है। अगर आपको डिस्प्ले में आपको यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो यहाँ पे आप चाहे तो इसके डिवाइस मैनेजर में जाके भी आप चेक कर सकते हैं। सिंपल यहाँ पे सर्च मारेंगे डिवाइस मैनेजर, तो यहाँ पे आप इसके डिवाइस मैनेजर में पहुँच जाएंगे और यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं डिस्प्ले अडेप्टर के अंदर यहाँ पे शो कर रहा है ट्वेंटी सिक्सटी। तो यहाँ पे जो हमारा graphic card है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब हमें क्या करना है, जो ट्वेंटी सिक्सटी के जो ड्राइवर्स हैं वो इसमें इंस्टॉल करने हैं, जो काफ़ी आसान है। आप सिंपल अगर गीगाबाइट की ब्रांड है तो गीगाबाइट की वेबसाइट पे आ सकते हैं, वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। या फिर आप चाहें तो आप जी फोर एक्सपीरियंस अपने PC में सर्च मारेंगे, जी फोर एक्सपीरियंस, तो आपको एक पैनल खुल जाएगा इस तरीके से। तो आप यहाँ पे ड्राइवर्स में जब पर जाके आप इसके ट्वेंटी सिक्सटी के ड्राइवर्स आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जो ऑटोमेटिक यहाँ पे मतलब आपको शो कर देगा ऑटोमेटिक आपके graphic card को सर्च करके। तो यहाँ से सिंपल आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है और आपके जो ड्राइवर्स हैं यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप चाहे तो कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के आपके graphic card install हो जाएंगे ऑटोमेटिकली। या फिर आप चाहे तो आप वेबसाइट पे जाके आप मैनुअली भी graphic card के ड्राइवर्स को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हमारा ये वीडियो यहाँ पे खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आप चाहे तो मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँ। Thank you दोस्तों।